तरवे का पुरुवान नुमान आया है और जिसदंग से लगा है कि भारत में एक बार फिर ये शुश्य प्रदानमंत्री श्रिमा नरेद मोजी जी की सरकार बन रही है मैं भगवान से कामना करता हूँ, ये सरकार फिर भारत को आगे बढ़ाने में सिद्धो, एसोस्वी प्रधान मंत्री पूरे देश को ना केवल दुनिया का नंबर वन का देश बनाना चाहते हैं, बलकि लोगतन पर के गौरानवित करने वाला आउसर भी है, मेरी अपने ओर से मदरे बासियों को, तमिलाडी बासियों को, मदरे सरकार की ओर से भी बढ़ाई, और ये प्रेम हमारा बना रहे, मैं यह कामना करते हैं, भगवान से कामना करता हूँ, कि हमारी हिंदू सनातन संस्कती के जंडा लगाता लेहराता है, एक जिक पूल के नतीजा सामने आये हैं और उस हिसाब से लग रहा है कि एक बार फिर इंडिये की प्रचेंड बहुमत से सरकार बने जा रही है पीम नरेंदर मोदी हेट्रिक लगाने जा रहे हमारे साथ पुर्वे सेम सिवरास सिंग चोहान साथ है हम उनसे बात करते हैं सर एक जिक्ट पूल के नतीजे आये हैं और जबर जस्त बहुमत दिख रहा है बीजेपी सरकार इंडिये को अब की बार चार सो पार ये नारा नहीं था ये जनता के दिल की आवाज थी ये भारत की जनता का संकल्प था तीसरी वार मोदी जी को परधान मुन्त्री बनाने के लिए नरेंदर मोदी जनता का विश्वास है, सृध्धा है, उनमें भक्ती है उसलिए लोगों ने रिकार्ट तोड़ वोट दिय है इस बार जी भरके वोट दिय इसलिए हम 400 पार जा रहे हैं आप 400 पार जा रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस सो के अंदर सिमटती दिख रही है मुझे लगता है कि सो के अंदर नहीं सो के बहुत अंदर सिमटेगी और इस चुनाओं के बाद अप्रसांगिखी हो जाएगी इस बार एमपी की बात करें तो 29 की 29 की तरी है चिनवाडा सहित और भारी अंतर से इस बार काफी कुछ रहा दिहान लगाया पीम ने उसको लेकर भी विपक्ष ने खूब राजनीती की लेकिन अब तो एक जिक्ट पोल के बाद विपक्ष गायब दिख रहा है विपक्ष तो घटिया आरोप लगाना व्यक्ति क की गरिमा को ट्थेस पहुंचाने वाले काम